नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिंटू कुमार और इस समय मैं नारायणपुर chc में इस समय खड़ा हुआ हूं। जैसे जैसे आज काफ़ी समय के बाद जो बरसात हुई है, बरसात होने के बाद जैसे ही मौसम ठंडा हुआ है तो जीव जंतु भी, सांप ये भी अब बिलों से बाहर निकलना प्रारंभ हो चुके हैं। ऐसा ही एक मामला आया है नारायणपुर chc में, सर्पदंश का ये केस है। उनसे बात करते हैं कैसे क्या हुआ उनके साथ। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम भूपेंद्र शर्मा है।
भूपेंद्र जी, जो सर्प ने आपको काटा है, क्या सर्प ने ही काटा है या फिर और क्या?
उस सर्प ने काटा है।
क्या, क्या कर रहे थे आप उस समय?
मैं वहीं से था, बिल था, बिल से पीछे से पकड़ा है मेरे को।
क्या, क्या कार्य कर रहे थे उस समय जैसे सर?
इंजन चला रहा था।
तो आप देख सकते हैं कि भूपेंद्र शर्मा हैं, ये डूंगा का बास के निवासी हैं। जब ये इंजन चला रहे थे उस समय इन्होंने सर्प ने काट लिया। अब काटने के बाद इन्होंने, मैं दिखाना चाहूँगा अपने कैमरामैन से कहूँगा कि ये दिखाएं एक बार, लेफ्ट जो बायां जो पैर है उस पर सर्प ने काटा है। इनका उपचार अभी नारायणपुर chc में चल रहा है। फिलहाल ऐसा बताया जा रहा है कि खतरे से अभी फ़िलहाल ये बाहर हैं। जिस तरीके से इन्होंने प्राथमिक उपचार किया है उसी अनुसार और भी जैसे यहाँ पर जो ग्रामीण हैं, इनके जो परिवारजन हैं, उनसे बात करेंगे। क्या नाम है सर?
मदन लाल शर्मा।
मदन लाल जी, पूरा वाकया है वो कैसे हुआ जैसे ये?
ये इंजन चलाने के लिए जा रहे थे, जो ही चलाकर वापस लौट रहे थे तो पीछे से इसके पजामा खिंचा जोर से, तो इसने पीछे फिर के देखा तो सांप ने पकड़ रखा था इनको।
कैसा सांप था जैसे वो?
ब्लैक था।
काला।
हाँ।
तो आप देख सकते हैं ब्लैक कलर का वो काला सांप था। और कितने बजे की घटना है लगभग ये? जैसे
ये एक घंटे पहले की बात।
एक घंटे पहले की बात है। और भी काफ़ी ग्रामीण यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करते हैं। काफ़ी बुजुर्ग लोग हैं। फिलहाल नारायणपुर chc में इस समय जो उपचार है वो चल रहा है और जानने की कोशिश। क्या नाम है सर आपका?
रामअवतार यादव।
रामअवतार जी, जैसे पूरा जो हुआ है घटनाक्रम कैसे हुआ है ये? जैसे
ये चक्की चला रहा था सर और इसके पीछे से उसने पकड़ लिया, खा गया वो।
अभी जैसे फिलहाल नारायणपुर chc में आप लेकर आए हैं तो कोई उपचार वगैरह इस समय?
हाँ, न, उपचार चल रहा है, उपचार चल रहा है।
अभी डॉक्टर लोग क्या बता रहे हैं जैसे?
डॉक्टर लोग अभी बता रहे हैं ये एक टीका और लगाना है, बोतल चढ़ाई है अभी।
तो आप देख सकते हैं प्राथमिक उपचार इस समय ड्रिप वगैरह इस समय लग रहा है और फिलहाल खतरे से इस समय बाहर बता रहे हैं। हम नारायणपुर जो chc के चिकित्सा प्रभारी अधिकारी हैं उनसे भी बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
गजेंद्र कुमार।
आप यहाँ जैसे chc में किस पद पर कार्यरत हैं?
अभी स्टाफ नर्सिंग पे।
अभी जैसे पर अपन जैसे बात करें किस तरह की, की स्थिति है अभी मरीज की? जैसे
अभी ऐसे नॉर्मल है, कंडीशन नॉर्मल है, वैसे खतरे से बाहर है हाँ फिलहाल।
खतरे वगैरह से बाहर है फिलहाल। तो आप देख सकते हैं जो नर्सिंग स्टाफ है लगातार इनके द्वारा उपचार किया जा रहा है और ये बता रहे हैं कि अभी खतरे से बाहर हैं। हम नारायणपुर chc के चिकित्सा प्रभारी अधिकारी इंद्रदेव यादव उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे कि किस तरह की, की स्थिति है। जो परिवारजन है वो फिलहाल chc नारायणपुर के उपचार से संतुष्ट नजर आ रहा है। नारायणपुर chc में एक सर्पदंश का मामला आया है। हमारे साथ चिकित्सा प्रभारी अधिकारी इंद्रदेव यादव मौजूद हैं। इनसे जानना चाहेंगे कि अभी जो पेशेंट्स को, जो मरीज़ के सर्प ने काटा है, क्या स्थिति है उनकी।
डॉक्टर साहब, अभी अपन बात करें भूपेंद्र शर्मा को जो सर्प ने काटा है, क्या स्थिति है इनकी? जैसे
नहीं, बिल्कुल अभी स्टेबल हैं। इनको काटते ही इनके परिजनों द्वारा यहाँ अस्पताल परिसर में लाया गया। इनका उचित इलाज किया जा रहा है और इनको उचित समय रहते हुए इनको जो न्यूरोटॉक्सिक जो सर्पदंश के बाद होता है, रेस्पिरेटरी फेलियर की दिक्कत हो जाती है, कार्डियोपल्मोनरी अरेस्ट होने के चांस रहते हैं, तो उनको स्टेबल करके और इनको एएसवी की डोज दी जा रही है और जल्दी ठीक होने की हम अभिशंसा करते हैं।
किस अनुसार उपचार चल रहा है?
देखिए, बिल्कुल इनके हमारे पास ये मल्टीपल वाइल आती हैं इसकी, जो अभी अपनी कम्युनिटी में जो स्प्रेड होते हैं, जो snake होते हैं, उनकी मल्टीपल वाइल्स आती हैं, जो ए एस वी बोलते हैं उसको, तो उसकी डोज हम टेस्ट करके अभी लगाएंगे।
जैसे ये
ये एक्सेप्ट करने के बाद उनको जितनी डोज की आवश्यकता होती है, पेशेंट रिकवर करता है, उस हिसाब से हम डोज लगाते हैं।
तो ये हमारे साथ थे नारायणपुर chc के चिकित्सा प्रभारी अधिकारी dr.indardevyadav. ये बता रहे हैं कि फ़िलहाल जो मरीज है उसका उपचार चल रहा है, खतरे से बाहर हैं अभी, इस तरीके की कोई स्थिति नहीं है, रिकवर जल्दी ही करेंगे और लगातार ये इनकी देखरेख इस समय कर रहे हैं। कैमरा पर्सन सतीश के साथ मैं हूं बिंटू कुमार, देखते रहिए Bintu Ki Nazar.